Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम मेथी की muthiya बनाएंगे। ये methi की muthiya आप उंधीयु बनाने में यूज़ कर सकते हैं और उंधीयु के अलावा भी आप उस muthiya को कई सारी सब्जियां बनाने में यूज़ कर सकते हैं। आप इसे केचप के साथ भी खा सकते हैं। इस muthiya को बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए मेथी की muthiya बनाना शुरू करते हैं। मेथी की muthiya बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल के अंदर हम डेढ़ कप जितनी मेथी की भाजी ऐड करेंगे। इसे मैंने अच्छे से धोकर बारीक काट लिया है और ग्राम्स में देखेंगे तो ये 35 ग्राम जितनी बारीक कटी हुई मेथी है। अब इसके अंदर हम आधा कप जितना गेहूं का दरदरा आटा ऐड करेंगे। आधे कप जितना हम गेहूं का जो नॉर्मल हम रोज़ चपाती बेलते हैं वो वाला आटा ऐड करेंगे। आधा कप इसमें बेसन ऐड करेंगे। ये बेसन भी नॉर्मल ही है, दरदरा नहीं है। टोटल तीनों आटे मिलाकर डेढ़ कप है। मैंने एक समान मात्रा में तीनों आटे लिए हैं। आप कोई भी आटा कम या ज़्यादा लेकर डेढ़ कप कर सकते हैं। अब इसमें हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच। सफ़ेद तिल ऐड करेंगे एक बड़े चम्मच जितने। बारीक कटे हुए हरे धनिया डालेंगे दो बड़े चम्मच जितने। हरे धनिया को भी मैंने अच्छे से धोने के बाद ही काटे हैं। चीनी डालेंगे दो चम्मच जितनी। एक चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच जितना धनिया जीरा पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच या फिर स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तेल डालेंगे इसमें हम मोइन के लिए दो बड़े चम्मच जितना। अब हम सब कुछ हाथों से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको muthiya का आटा गूंदने के लिए दही या छाछ का इस्तेमाल करना हो तो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सिर्फ पानी से ही इसका आटा गूंदूंगी। अच्छे से मैंने सब कुछ मिक्स कर लिया है और अब मैंने आधा कप जितना पानी लिया है उसमें से हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और मीडियम आटा गूंद लेंगे। आटा हमें ना ही ज़्यादा सॉफ्ट और ना ही ज़्यादा कड़ा, वैसा मीडियम रखना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ना ही ज़्यादा सॉफ्ट और ना ही ज़्यादा कड़ा, वैसा मीडियम आटा मैंने गूंद लिया है। अब हम इसमें से लमगोल शेप की muthiya बना लेंगे। आप चाहे तो muthiya को गोल शेप भी दे सकते हैं। अगर muthiya बनाते वक्त आपको लगे कि हाथों में चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा तेल हाथ पे लगाकर फिर muthiya बना सकते हैं। तो सारे muthiya हमें इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेने हैं। सारे muthiya मैंने बना लिए हैं। अब हम इसे तेल में फ्राई कर लेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम एक एक करके muthiya तेल में डालेंगे और स्लो फ्लेम पे हमें इसे फ्राई होने देना है। स्लो फ्लेम पे ही फ्राई होने देंगे वरना अंदर से आटा कच्चा रह जाएगा।
muthiya को बीच बीच में इस तरह से हम कलछे से चलाते जाएंगे ताकि वो सब तरफ से इवनली फ्राई हो जाए। स्लो फ्लेम पे हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने देना है। अब हमारे muthiya गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो इसे अब हम बाहर निकाल लेंगे। सात से आठ मिनट का टोटल वक्त लगता है इतने muthiya को फ्राई होने में। इस muthiya को आप ऐसे भी चाय या केचप के साथ खा सकते हैं, ये बहुत अच्छे लगते हैं। फ्रेंड्स, हमारी methi ki muthiya बनके तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.